नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का times of light YouTube channel पर। दोस्तों, यूपीएससी की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें वैकेंसी जो स्टाफ नर्स की पोस्ट वैकेंसी रहने वाली है। और अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन, अगर आपने ऑनर्स किया है BSc Nursing में, या फिर रेगुलर आपने BSc nursing, post basic BSc nursing, या फिर आपने डिप्लोमा किया है GNM में, तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, टोटल वैकेंसी जो यूपीएससी की तरफ से जो है 1900 प्लस पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। अब बात करते हैं वैकेंसी की, तो वैकेंसी जो है यूपीएससी द्वारा जो है employee state insurance corporation ministry of labour and empowerment में वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें दोस्तों ये परमानेंट वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें ग्रुप बी की पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। पोस्ट का नाम जो है नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है और अप्लाई जो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, मेल फीमेल ऑल इंडिया के अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी जो नर्सिंग ऑफिसर के लिए जो 1930 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कैटेगरी वाइज जो है अनरिजर्व के लिए 892 वैकेंसी, ईडब्ल्यूएस के लिए 193 वैकेंसी, ओबीसी के लिए 446 वैकेंसी, एसटी एससी के लिए 235 वैकेंसी, एसटी के लिए 164 वैकेंसी, पीडब्ल्यूडी के लिए जो है 168 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो मिनिमम आपके जो है कंप्लीट 18 वर्ष कंप्लीट होना चाहिए और मैक्सिमम जो है 30 ईयर जो है यूआर और ईडब्ल्यूएस के लिए एज लिमिट, और 33 वर्ष जो है ओबीसी के लिए, 35 वर्ष जो है एससी एसटी के लिए और 40 वर्ष जो है पीडब्ल्यूडी के लिए जो एज लिमिट रहने वाली है। इसमें आपका सिलेक्शन जो है आपका रिटर्न आपका रिटर्न रिक्रूटमेंट टेस्ट के बेस पर आपका सिलेक्शन रहने वाला है, जिसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस में जो बात करें क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन जो आपको करने के लिए टोटल 2 घंटे दिए जाएंगे, जिसमें आपको सभी क्वेश्चन करने के लिए इक्वल नंबर दिए जाएंगे, जिसमें आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो मल्टीपल क्वेश्चन रहेंगे चॉइस के, उन क्वेश्चन को आपको करना होगा। और मीडियम जो आपका इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें आप दोस्तों आपका ऑफलाइन मीडियम में क्वेश्चन रहेगा, जिसमें ओ एम आर सीट पर आपको सॉल्व कर कर फिलअप करना होगा। बात कर लेते हैं इसमें नेगेटिव मार्किंग की, तो नेगेटिव मार्किंग जो आपका वन बाई थर्ड आपका नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। और अप्लाई करने की फीस जो है female S C S T P W के लिए जो है फीस नहीं लगेगी और बाकी सभी कैंडिडेट के लिए जो है पच्चीस रुपये पे करना होगा अप्लाई करने के लिए। फीस जो आपको ऑनलाइन मीडियम में पे करना है। सैलरी जो है नर्सिंग ऑफिसर की सैलरी पे लेवल सेवन दिया जाएगा, पे मैट्रिक जो है सेवन्थ सी पी सी रहने वाला है। और अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन अगर आपने बीएससी ऑनर्स किया नर्सिंग में अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने रेगुलर कोर्स किया BSc Nursing या फिर पोस्ट बेसिक BSc nursing किया तो अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपकी नर्सिंग जो है स्टेट नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं अगर आपने डिप्लोमा किया है GNM से तो भी अप्लाई कर सकते हैं।
इसमें जो डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए जो GNM है उनके पास जो एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, जिसमें एक्सपीरियंस जो है डिप्लोमा GNM के लिए वन ईयर का मांगा गया है, जिसमें मिनिमम जो है फिफ्टीन बेडेड का होना चाहिए। यह वैकेंसी अप्लाई करने की स्टार्टिंग डेट सात मार्च से स्टार्ट हो चुका है। अप्लाई करने की आखिरी डेट जो है आप छः बजे तक अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आखिरी डेट जो है सत्ताईस मार्च तक अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें आपकी विंडो जो ओपन हो जाएगी करेक्शन करने के लिए अट्ठाईस मार्च से लेके तीन अप्रैल तक आपकी जो ओपन हो जाएगी विंडो करेक्शन करने के लिए, जिसमें जो आपको सेवन डेज का टाइम दिया जाएगा। अब अप्लाई करने का प्रोसेस आपको बता देता हूँ कि अप्लाई कैसे करना होगा आपको। तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से अप्लाई करना होगा, जिसमें ऑफिशियल वेबसाइट जो W W U P S C online dot N I C dot in पर अप्लाई करना होगा। वैसे आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सभी प्रकार की जानकारी दी गई है कि आपका डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे और पूरा सिलेबस आपको डिटेल पूरा जानकारी दी गई है। आप चाहे तो नोटिफिकेशन टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने टेलीग्राम पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपलोड कर रखा है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा कि सिलेबस क्या क्या रहेगा और कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको सभी प्रकार की जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दी गई है। तो आप तक जॉब के अपडेट डेली पहुँचते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वैकेंसी में। Thank you.